नमस्कार, मैं इरशाद अली और आप देख रहे हैं UP76NEWS, खबर फर्रुखाबाद की दुनिया तक। संपूर्ण समाधान दिवस में समस्याओं का तुरंत निस्तारण। डीएम बोले, जबरन कब्जा करने वालों पर होगी सख्त कार्रवाई। जबरदस्त सर्दी होने पर भी उमड़ी फरियादियों की भीड़। तो दोस्तों, खबर जानने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, इस खबर को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और देखते रहें UP76NEWS। जिलाधिकारी मानवेंद्र सिंह व पुलिस अधीक्षक अशोक कुमार मीणा ने संपूर्ण समाधान दिवस कायमगंज तहसील में मौजूद रहकर पीड़ितों की समस्याएं सुनी और उनसे सहजतापूर्वक वार्तालाप करके समस्याओं के समाधान की ओर वाजिब कदम उठाए। कुछ समस्याओं का मौके पर ही निस्तारण कर दिया और जो बाकी बची समस्याएं उनको निस्तारण की संतुष्टि करके संबंधित विभागों के लिए भेज दिया गया और जल्द ही जल्द समस्याओं के गुणवत्तापूर्ण निस्तारण के लिए संबंधित अधिकारियों को निर्देश दिए। जिलाधिकारी मानवेंद्र सिंह की कहा कि शासन की मंशा के अनुसार जल्दी से जल्दी और समस्याओं का गुणवत्तापूर्वक निस्तारण किया जाए। शासन के मुखिया चाहते हैं कि उनके शासनकाल में कम से कम समस्याएं हों। उनकी इस मंशा को पूरा करने के लिए हम सभी भी प्रतिबद्ध हैं। जिलाधिकारी ने कहा कि शासन ने भूमाफियाओं के विरुद्ध अभियान चलाया है। जिले में जबरदस्ती जमीनों पर कब्जा करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। इसमें कोई ढील बर्दाश्त नहीं की जाएगी। लोगों को घरों से बेघर करने देने वाले ये भूमाफिया शासन प्रशासन के लिए चुनौती हैं, इसलिए इनका खात्मा होना चाहिए। उन्होंने कहा कि बिना सक्षम आदेश के संक्रमणीय भूमि की पैमाइश न की जाए। शासन के निर्देशानुसार जनपद स्तरीय अधिकारी शिकायतों का एक सप्ताह में निस्तारण सुनिश्चित करें। निस्तारण में गुणवत्ता का अवश्य ध्यान रखा जाना चाहिए। पुलिस कप्तान अशोक कुमार मीणा ने समाधान दिवस कायमगंज में मौजूद रहकर विभागीय समस्याएं सुनी और मातहतों को निर्देश दिए कि मौका मुआयना करें। जांच के बाद न्यायपूर्ण कार्रवाई करते हुए अपराधियों के विरुद्ध कड़ी कार्रवाई सुनिश्चित करें। उन्होंने कहा कि थाना दिवस में आने वाले प्रार्थना पत्रों को संज्ञान में लिया जाना चाहिए और जांच करके उन पर कार्रवाई की जाना चाहिए। एसपी ने कहा कि थाना दिवस को सिर्फ किताबी नहीं होने दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि महकमे के सक्षम अधिकारी अपराधी व नियंत्रण के लिए हर वक्त तैयार व सक्रिय रहें। किसी भी प्रकार की लापरवाही या बहानेबाजी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। तो दोस्तों, जुड़े रहिए हमारे साथ ऐसी खबर पाने के लिए। और एक बार मैं फिर आपसे कहना चाहूंगा कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, इस खबर को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और देखते रहें UP76NEWS। फिर मिलते हैं कहीं किसी और वीडियो में किसी और समस्या को लेकर किसी और खबर के साथ। तब तक के लिए मैं आपका दोस्त इरशाद अली, जय हिंद।